आज में खाऊंगा पोटा, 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 पोटा टो नuinelyको दीदी कैसी है आप आज का मासम कितना अच्छा हो रहा है ना इस तरह काम करती वें देख कर अच्छा लग रहा है तुम अपनी मॉम की हेल्प कर रहे हो ला इसमें कुछ सी बड़ी बात है दीदी, बच्चे को तुम आपरा कियार करनी ही चाहिए तुम बहुत अच्छी बच्चे हूँ, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ, ये कुछ बीज है लेलो आपका बाद बाद शुक्रिया दीदी ये तु कजर है अब तुमें नहीं अपने घर में उगाना हाँ, बिलकुल उगाऊंगा पर उगाते कैसे है तुम्हें बस इन बीजों को मित्ती में बोना है फिर उनमें पानी देना है और फिर अपने आपका उधा उग जाएगा मैं समझ गया दीदी, मैं आज से ही ये मिशन शुरू कर देता हूँ चलो अब मैं चलती हूँ, बाई आपसे बाद में मिलूँगा दीदी ये तुने किसे दी है शिंचैन मुझे ये नना को दीदी नी दी है मॉम, मैं ने उगाना चाहता हूँ मुझे नहीं लगता कि तुम इस काम को कर पाओगे शिंचैन मैं बिसको कर पाओगा मां, आपका बेटा बहुत जाद समझदार है तुम कुछ भी कहलो, मुझे पता है ये काम मुझे ही करना पड़ेगा एक आइडिया, मुझे शिंचैन को एक मौका देना ही चाहिए हो सकता है, ये बार में और भी सब्जिया उगाने में मदद करे हाँ, ये आइडिया बिल्कुल ठीक रहेगा, ऐसे ही करती हो ठीक है शिंचैन, तुम इसे कर सकते हो, पर वादा करोगी तुम के साथ करोगी मैं वादा करता हूँ मा, और सबसे पहले मैं ये गाजर नना को दीदी को दूँगा हाँ, तुम ऐसा करोगी तुम नना को बहुत खुश होगी नना को दीदी तो खुश होगी, पर उन से जादा खुशी मुझे होगी जादा बाते मत करो, काम पर लग जाओ हाँ, ये तो तुमने अच्छी तरह से कर लिया अब इसे इस तरीके से करना है चलो अब इसमें बीश जाल दो अरे, एक बार में इतने सारे मत निकालो ओ, कोई बात नहीं बेटा माफ कीजेगा, माम मैं चीक रोकी नहीं पाया चलो अब इसमें बीश डालो अरे, सारे बीश एक साथ मत डालो थोड़े-थोड़े करके फैला दो हाँ, अब ठीक है ये तो हो गया अब मिट्टी से इंग वीजों को इस तरह ढग दो ठीक है ना? ऐसे ढग दो बहुत बड़ी है शिंचन, तुम बहुत अच्छी तरह से कर रहे हो देख रहे हैं, इसमें बहुत अच्छी गाजर निकलेंगी चल्दी से मड़ी हो जाना, मेरी प्यारी प्यारी गाजर कभी-कभी ये कितनी प्यारी बाते करता है ताकि मैं तुम्हें नना को दीदी के हवाले कर सकूँ चलो-चलो, अब इसमें थोड़ा पानी डालो थोड़ा सा, थोड़ा सा, बस और अब? कुछ दिनों के बाद इसमें से गाजर निकलनी शुरू हो जाएंगी मैं इंतिजार करूँगा सुनो शीरो, तुम्हारी जिम्मेदारी है इन गाजरों का ध्यान रखना अगर कोई अजीब सा आदमी ये गाजर चुराने की कुशिश करे तो उसे आक्शन किक दे देना मुझे पता था ये इसका ध्यान नहीं रखने वाला है ना जाने कब उगेंगी ये ननाको दीदी, मैं ये आप के लिए लेकर आया हूँ मैंने बहुत महनत से उगाई है ये अरे वाद, तुम ये मेरे लिलाए हो तुम्हारे बहुत बहुत शुक्रिया शेंचें अरे अब में इतना भी कास नहीं वाहाहा शेंचें तपने देखना बंकरों इसे उगाने इतना असान नहीं है और कुछ दिनों बाद देखे में क्या होता है खो गया शेंचें, शीरो को वाक पर ले जाओ ना माम, वो अपने आप चला जाएगा बहाने मत बनाओ, जल्दी जाओ हमेशा मुझे ही जाना पड़ता है माम, माम, जल्दी आपर आयो, यह देखिए, क्या हुआ क्या हुआ शेंचें? लगता है यह उठ रही है तुम कहना चाहते हो, उग रही है हमा, मैंसा भी कर सकते है, देखिए, यह उग रही है देखो, अब तुमें इसका और ज़्यादा ध्यान रखना है ख्याल रहे कि यह सूख ना जाए ठीक है चलो, कोल ड्रिंग पीलो अले, यूग जो शेंचें क्या हुआ? इसे कोल ड्रिंग नहीं, पानी देना है पर ऐसा क्यों? अगर तुम इसमें कोल ड्रिंग डालोगे तो यह पौदे खराब हो जाएंगे इसमें सिर्फ पानी डालो ये लो, मैं तुम्हारे लिए स्पेशल पानी लेकर आया हूँ और कुछ दिनों बाद शेंचें, तुम्हें इनकी थोड़ी सफाई भी करनी है ए, सफाई की करनी पड़ती है माम बेका, इसमें जो खराब मत्ते होते हो, उन्हें हमें हटा देना चाहिए इससे पौदे जल्दी बढ़ते हैं और अच्छी तरह बढ़ते हैं देखो, मैं तुम्हें बताती हूँ कि इसकी सफाई किस तरह की जाती है माम, आप इसके सारे पट्टे निकाल रही है, ये कराब हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं होगा बीटा, सफाई करने से बल्कि अच्छी गाजर आएंगी चलो, अब इसमें पानी दो ये क्या किया? बीटा, तुम्हारी छोटी पहन है, खलती हो गई, माम कर दो इसे सारे पट्टे निकाल दिये, अब इसमें गाजरें कैसे होगेंगी, माम कुछ दिनों बाद अरे मेरी बाल का चले गई और कुछ दिनों बाद और कुछ दिनों बाद कितना भारी है, अरे वाह, लगता है इसमें गाजर निकलने लगी है हाँ और कुछ दिनों बाद शिंचेन, जल्दी दर आओ बेटा यह बहुत अच्छी लग रही है न माम अब यह गाजर उगने लगी है, जल्दी हम इसे सैलिड में इस्तिमाल कर पाएंगी नहीं माम, सबसे पहले मैं यह नना को दीडी को दूँगा वो इस गाजर को देट कर कितनी के छोगी, मेरी कितनी तारी करो देखा माम, मैंने आपको कहा धना नहीं कर पाऊंगा, मैंने दिन रात महनत करके आफिर यह काम करी दिया अब मैंसे ले जाता हूँ, अरची तरह साफ कर देता हूँ अरे, अरे, उसे थोड़ा बड़ा तो हो जाने देता, अरे, यह शिंचैन भी न, आदी उगे हुई गाजरी निकाल कर ले गया अरे, गिफ्ट पेपर कहा है, कहां रख दिया मैंने अरे, वहाँ अरे, शिंचैन भेटा, मुझे बिल्कुल नहीं पता था के वो तुम्हारी है, माफ कर दो रैड माम भी तो यही कहती है ना कि बिना कुछ से कुछ नहीं खाना चाहिए, फिर आप में क्यों गाया कोई बात नहीं